हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की आंकलन कार्यपत्रक नंबर 11 जो कि Class 9 के लिए है। विषय आपका हिंदी है, डेट है जिसकी 30 दिसंबर 2021। आप अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो ये आपकी 20 मार्क्स की वर्कशीट है। आपको गद्यांश के पढ़कर नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। 1 से 4 तक के प्रश्न 1 अंक के हैं, 5 से 6 2 अंक के और 7 से 10 आपके 3 अंक के। सुनहरे परिंदे के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है। तो ये तो वही पैराग्राफ है, आपको पढ़ते हुए याद आ रहा होगा। ये तो हमारा चैप्टर नंबर, जो हमारा सांवले सपनों की याद है वो इसी का पहला पैराग्राफ ही तो है। हमने तो ये वर्कशीट में भी पढ़ा है, तो इसे समझने की तो ज़रूरत नहीं है, तो हमें आता ही है। एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है, कोई रोक टोक सके कहाँ संभव है। इस हुजूम में आगे चल रहे हैं सालिम अली, अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए। लेकिन ये सफ़र पिछले तमाम सफ़रों से भिन्न है। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम आखिरी का ये आखिरी पलायन है। अब तो वो उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं जो ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। मुझे नहीं लगता कोई सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं, ये उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगलों और पहाड़ों, झरनों और आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं, आदमी की नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर गीत संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता फूटता महसूस कर सकता है क्या? तो ये इतना आपका जो पैराग्राफ दे रखा है, अब इसी पर बेस्ड क्वेश्चन है। पहला है मौत शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा, तो मौत शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा मृत्यु। दूसरा है सपना शब्द का तत्सम शब्द होगा, तो सपना का तत्सम शब्द हो हमारा जो हो जाएगा स्वप्न हो जाएगा। नेक्स्ट है आदमी शब्द का समानार्थी मनुष्य हो जाएगा या इंसान। फिर है चौथा प्रश्न, पिछला शब्द का विलोम शब्द होगा, तो पिछला का अगला। फिर है दे रखा है अंतहीन, अंतहीन शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय होंगे, तो मूल शब्द क्या है अंत, और प्रत्यय यानी पीछे लगने वाला हीन। फिर है खूबसूरत शब्द में उपसर्ग और मूल शब्द अलग अलग होंगे, तो आप देखिए उपसर्ग जो आगे लगता है उपसर्ग हमारा खूब और मूल शब्द हमारा सूरत, खूबसूरत।
सातवां प्रश्न है इसमें, गद्यांश के अनुसार सुनहरे परिंदों के पंख कैसे हैं? आपने किन पक्षियों को देखा है? तो गद्यांश के अनुसार सुनहरे परिंदे के पंख बेहद खूबसूरत हैं। मैंने तोता, मैना, कोयल, उल्लू, बाज, चील, गौरैया आदि कई पक्षियों को देखा है। आठवां प्रश्न है जो दे रखा हमें, गद्यांश के अनुसार सालिम अली का कौन सा पलायन था? पलायन से आप क्या समझते हैं? तो पलायन वो जो अंतिम, जहाँ वो तिरस्कार कर दें किसी चीज़ का। गद्यांश के अनुसार जो सालिम अली का अंतिम पलायन था, पलायन ये सालिम अली का अंतिम पलायन यानी आखिरी सफ़र था, आखिरी चीज़ थी, आखिरी पलायन का अर्थ एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होना अथवा जाना कहलाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, इसमें आप करेंगे गद्यांश के अनुसार लेखक किसकी तरह प्रकृति में विलीन हो रहा था? तो विलीन होने का क्या अर्थ है? तो सालिम अली उस पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रही थी कि जो मौत के बाद प्रकृति में गोद में जा बसा हो। विलीन होने का अर्थ होता है मिल जाना अथवा हिस्सा होना। दसवां प्रश्न है, गद्यांश के अनुसार वर्षों पूर्व सालिम अली ने पक्षियों के बारे में क्या कहा था? तो सालिम अली ने वर्षों पूर्व पक्षियों के बारे में कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखते हैं, जो कि उनकी सबसे बड़ी भूल है। हमें प्रकृति को प्रकृति की नज़र से ही देखना चाहिए, प्रकृति को हमें आदमी की नज़र से नहीं देखना चाहिए। तो ये थी आपकी आज की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से Assessment Worksheet समझ आ गई होगी। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें एंड आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.